कभी भी हमें एक एंटाइटी को एक पर्टिकुलर नाम के अंदर रखना होता है तो हम लोग एरे का इस्तेमाल करते हैं। JavaScript के अंदर array collection of multiple data types होता है। आप लोग उसमें नंबर्स, स्ट्रिंग्स या फिर ऑब्जेक्ट्स भी ऐड कर सकते हैं। एक एरे के अंदर अलग अलग डेटा टाइप के वेरिएबल्स हो सकते हैं। कहाँ इस्तेमाल होगा एरे ये मैं आप लोगों को बताऊंगा और किस तरह से आप लोग इस्तेमाल कर सकते हो। बहुत क्लोजली एरे और उसके फंक्शंस को देखने वाले हैं। इस वीडियो को लाइक करके नीचे कमेंट सेक्शन में सिग्मा बैच भी जरूर लिख देना अगर आप लोग सिग्मा बैच को सो फार एंजॉय कर रहे हो तो। चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन में, लेट्स रोल द इंट्रो. तो अगर आप लोगों ने अभी तक ये नोट्स डाउनलोड नहीं किया तो आप CodeWithHarry dot com slash notes पर जाकर इसको डाउनलोड करें और यहाँ पर JavaScript के नोट्स को एक्सेस करने के बाद चैप्टर फाइव में सीधे आ जाएं। तो एरे का इस्तेमाल क्यों किया जाता है? देखो, इसलिए किया जाता है ताकि आप लोग एक नाम के अंदर एक नाम के अंदर आप मल्टीपल वैल्यूज़ को स्टोर कर पाएँ। जैसे मान लो मैं एक फ्रूट्स नाम का एरे बनाऊं, उसमें मैं डाल सकता हूं बनाना, एप्पल, ग्रेप्स। मान लो मैं एक collection of let us say seven Harry and false बनाना चाहता हूँ, डिफरेंट डेटा टाइप्स भी हो सकते हैं एक नाम के अंदर। लेकिन मैं आप लोगों को ये बताना चाहता हूँ कि जब एक्चुअल में हम लोग वेब डेवलपमेंट करेंगे तो कहाँ पर यूज़ होंगे ये एरेज। ये एरेज आप लोग यूज़ करोगे जब आप let us से React में एक कंपोनेंट बना रहे हो और उस कंपोनेंट जैसे पचास आप लोगों को बनाने हैं। मैं आप लोगों को कोई भी एक ब्लॉग का एग्जांपल दिखाता हूँ। Let us से हमारे पास ये वाला ब्लॉग है, ठीक है, कोई एक blog, blog tech crunch technology लिख देता हूँ यहाँ पर। मान लो ये हमारा ब्लॉग है। अब इस वेबसाइट में आप लोग देखो कि ये जो कार्ड्स हैं ये रिपीट हो रहे हैं। ये कार्ड है, ये कार्ड है, ये एक कार्ड है, फिर इसके बाद ये एक कार्ड है, ये एक कार्ड है, ये एक कार्ड है, फिर इसके बाद ये जो है ये सिमिलर हैं सारे। तो ये आपके पास एक एरे में आएंगे जिसमें ऑब्जेक्ट्स होंगे, उसमें लिखा होगा ब्लॉग आर्टिकल्स ये और ये। फिर एक ऑब्जेक्ट होगा उसमें टाइटल में लिखा होगा should I become a technology specialist और जर्नलिस्ट, और इसके बाद लिखा होगा यहाँ पर कैटेगरी, फिर यहाँ पर लिखा होगा डिस्क्रिप्शन। तो इस तरह की चीज़ें आपको एरे ऑफ ऑब्जेक्ट्स के फॉर्म में दी जाएंगी और आपका काम होगा कि आपको यूआई पर उसे डिस्प्ले कराना होगा यूजिंग React. वो सारी चीज़ें तो हम लोग बाद में देखेंगे, लेकिन अभी एरे क्या होते हैं ये हम लोग देख रहे हैं। तो मैं यहाँ पर जल्दी से आ जाऊँगा और वीडियो नंबर तिरसठ के नाम से एक फोल्डर बना लूँगा। तो वीडियो 63 के नाम से ये फोल्डर मैंने बना लिया है और इसके अंदर आने के बाद मैं शिफ्ट राइट क्लिक करके इसको ओपन विद कोड करूँगा और जो बाकी फोल्डर्स हैं उनको बंद कर दूंगा ताकि मेरा फोकस सिर्फ इस फोल्डर पर रहे। और यहाँ पर मैं क्या करूँगा, index dot H T M L ही बनाता हूँ और यहाँ पर मैं बॉयलर प्लेट डालकर एक स्क्रिप्ट ऐड करता हूँ और नोड जेएस से भी मैं चला सकता हूँ। देखो मैंने दोनों चॉइसेस आप लोगों को दी, ठीक है। नोड जेएस से चाहो तो नोड जेएस से चला लो, अगर आप चाहते हो कि आप एक वेबसाइट बनाने के माइंडसेट से बनाना चाहते हो इन सब चीज़ों को तो आप इस तरह से इंडेक्स डॉट जेएस बना सकते हो। मान लो मैंने बोला let A is equal to या फिर let A R R is equal to, नाम मैं कुछ भी दे सकता हूँ, एरे भी एक वेरिएबल ही है, ठीक है। ए आर आर नाम से वेरिएबल बनाया जो कि एक एरे है। अब मैं कह सकता हूँ one two three sorry four five seven, ये मैंने मान लो एक एरे बना दिया।
अब इस एरे को बनाने के बाद अगर मैं कॉन्सोल डॉट लॉग करूँ ए आर आर तो ये कुछ इस तरह से दिखेगा। किस तरह से दिखेगा? अरे इस तरह से दिखेगा यार, किस तरह से दिखेगा? दिखाता हूँ दिखाता हूँ। ये देखो इस तरह से दिखेगा। ये कह रहा है ये एक एरे है, इसके अंदर पाँच एलिमेंट्स हैं और इस पर क्लिक करोगे तो आप ये पाँचों के पाँचों एलिमेंट्स आप लोगों को दिख जाएंगे। इसकी लेंथ भी दिखाई जा रही है पाँच, ठीक है। अब अगर मान लो मैं इसी एरे की लेंथ को प्रिंट करना चाहता हूँ तो मैं कॉन्सोल डॉट लॉग करके ए आर आर डॉट लेंथ कर सकता हूँ, जिस तरह से मैंने स्ट्रिंग में भी आप लोगों को बताया था कि स्ट्रिंग की भी लेंथ को हम प्रिंट कर सकते हैं, और उसी प्रकार से एरे के अंदर कितने एलिमेंट्स हैं पता लगाने के लिए हम लोग ए आर आर या फिर जो भी एरे का नाम है डॉट लेंथ का इस्तेमाल करते हैं। नोट करना है ये एज अ फंक्शन मैंने रन नहीं करा है, सिर्फ डॉट लेंथ लिखा हुआ है, ठीक है। तो ये बहुत ही बेसिक फॉर्म है एरे का। अब अगर मान लो मैं इस एरे को चेंज करना चाहता हूँ तो क्या मैं कर सकता हूँ? एरे म्यूटेबल होता है, कर सकता हूँ। स्ट्रिंग इम्यूटेबल होता है। आपने देखा होगा जब भी हम स्ट्रिंग पर ऑपरेशन कर रहे थे तो वो एक नई स्ट्रिंग रिटर्न कर रहा था, यानी कि जब भी मैं एक स्ट्रिंग में कुछ चेंज करूंगा तो ओरिजिनल स्ट्रिंग इंटैक्ट रहेगी, लेकिन एरे अगर मैं चाहूँगा तो चेंज कर पाऊंगा। इसे कहते हैं mutability of arrays. Strings are immutable, arrays are mutable, as simple as that. तो console dot log A R R मैंने आपको बताया, फिर लेंथ आप इस प्रकार से पता कर सकते हो। देखो यार, अगर आप लोगों ने नोट्स एक्सेस नहीं करे हैं और प्रिंट भी नहीं निकलवाया तो प्रिंट भी निकलवा लो जाके, ठीक है। इसमें मेरा कोई फ़ायदा नहीं है, आपके नज़दीकी जेरोक्स की दुकान वाले का फ़ायदा है, बट मैं उसका फ़ायदा भी करवाना चाहता हूँ और आपका भी होगा उससे फ़ायदा। तो अगर मैं यहाँ पर ए आर आर ज़ीरो करूँ तो मुझे वन मिलेगा, ए आर आर वन करूँ तो टू मिलेगा, ए आर आर थ्री करूँ तो ज़ीरो से गिनती करूँगा, ज़ीरो वन टू थ्री, ये ए आर आर थ्री होगा मेरा, तो फाइव मिलेगा। तो अगर मैं इसके नीचे यहाँ पर लिखूँ कुछ इस तरह से, मान लो मैं लिखूँ ज़ीरो और फिर लिखूँ वन, फिर लिखूँ टू, फिर लिखूँ थ्री, फिर लिखूँ फोर, ठीक है। तो आप लोग यहाँ पर देखना कि जो नंबर्स मैंने लिखे हुए हैं ये इंडेक्स है एरे की, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पर इंडेक्स लिख दूँ कुछ इस प्रकार से, एंड ऑब्वियसली इसको मैं कमेंट आउट करूँगा, ठीक है। तो आप देखो ये इंडेक्स ज़ीरो पे वन है, वन पे टू है और टू पे फोर है, थ्री पे फाइव है, फोर पे सेवन है। तो मैं ए आर आर ज़ीरो करूँगा तो वन आएगा, ए आर आर वन करूँगा तो टू आएगा, क्योंकि गिनती ज़ीरो से स्टार्ट होती है। ये इस एरे की इंडेक्स है, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पर इस प्रकार से लिखूँ, मान लो मैंने लिखा ए आर आर ज़ीरो, मान लो लिखा ए आर आर टू, फिर लिखा A R R four, A R R four की जगह सेवन आएगा, तो यहाँ पर ए आर आर ज़ीरो की जगह आएगा वन, टू की जगह आएगा क्या फोर, और ए आर आर फोर जब मैं एक्सेस करूँगा यानी कि फोर्थ इंडेक्स वाला एलिमेंट एक्सेस करूँगा तो सेवन आएगा। क्या आउटपुट होगा इसका? इसका आउटपुट होगा वन फोर सेवन। तो आप लोग को दिखाऊं तो ये देखना आप लोग वन फोर और सेवन यहाँ पर आ गया, और ये पाँच जो है मैंने एरे की जो लेंथ लिखी थी उससे आया है। तो इस प्रकार से आप लोग जो है लेंथ पता कर सकते हो एरे की, और उसी के साथ साथ आप लोग एरे की वैल्यू को चेंज भी कर सकते हो, जैसे कि मैंने आपको बताया था। स्ट्रिंग में आप लोग ऐसा नहीं कर सकते। अगर आप स्ट्रिंग में कुछ ऐसा करने की कोशिश करो वो नहीं कर सकते आप, क्योंकि स्ट्रिंग होती है इम्यूटेबल। मान लो मैं five sixty six, five triple six कर दूँ ए आर आर ज़ीरो को, तो क्या मेरा एरे चेंज हो जाएगा? हाँ चेंज हो जाएगा। मान लो मैंने A R R zero is equal to five triple six कर दिया, अब एरे ये नहीं रहेगा, यहाँ पर फाइव ट्रिपल सिक्स आ जाएगा, क्योंकि मैंने कहा है कि इंडेक्स जीरो पर फाइव ट्रिपल सिक्स कर दो। बहुत ही सिंपल सी बात मैंने बोली है।
और यहाँ पर फाइव ट्रिपल सिक्स आ जाएगा। तो आप लोग अगर यहाँ पर देखोगे तो फाइव ट्रिपल सिक्स आ जाएगा, यहाँ पर फोर आया, यहाँ पर सेवन आया, ठीक है। तो कुछ इस तरह से आप लोग जो है कर सकते हो। I hope समझ में आ रहा है सबको। और एरे जो है वो म्यूटेबल होते हैं। स्ट्रिंग में अगर ये चीज़ करने की कोशिश करोगे नहीं कर पाओगे। आपको एक दिखाता हूँ थोड़ा सा करके। Let A is equal to मान लो मैं कहता हूँ हैरी, ठीक है, और मैं कहूँ कि ए ज़ीरो को क्या कर दो, ए ज़ीरो को कर दो मान लो के, ऐसे करने की कोशिश करूँ अगर मैं, और मैं फिर इसके बाद ए लिखूँ तो चेंज नहीं होगा, यहाँ पर हैरी ही लिख कर आ रहा है। तो A zero is equal to K मैंने किया तो आप लोग देख सकते हो कि यहाँ पर हैरी ही लिख कर आ रहा है, चेंज नहीं हुआ, पहला एलिमेंट चेंज नहीं हुआ ए का, तो जो स्ट्रिंग थी वो चेंज नहीं हुई, ठीक है। तो आपने यहाँ पर देख लिया कि आप ये नहीं कर सकते जो मैंने अभी यहाँ पर करने की कोशिश करी, ठीक है। तो इस प्रकार से जो है आप लोग का एरे जो है वो काम करता है। अब एरे के बहुत सारे मेथड्स होते हैं, ठीक है, बहुत सारे मेथड्स होते हैं और उन मेथड से आप एरे को चेंज कर सकते हो। बाय the way अगर मैं यहाँ पर टाइप ऑफ एरे को लॉक करूँ तो एक ऑब्जेक्ट बताता है। तो एरे, टाइप ऑफ एरे को ऑब्जेक्ट बताता है JavaScript. रीलोड करूँ अगर, ऊप्स ये क्या हुआ, ओके यहाँ पर मैंने प्रिंट किया टाइप ऑफ एरे, एरे और टाइप ऑफ एरे, तो ये ऑब्जेक्ट प्रिंट होता है। तो टाइप ऑफ एरे जब भी आप प्रिंट करते हो तो ऑब्जेक्ट होते हैं JavaScript में एरेज। तो in JavaScript arrays are objects, the type of operator on arrays returns object, ठीक है। तो इस तरह से आप लोग जो है इसका टाइप पता कर सकते हो। अब कुछ मेथड्स हैं एरे के जो जल्दी से आपको बताना चाहता हूँ, बाकी नोट्स आपके पास हैं और समझदार आप खुद हो। हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा टाइम यहाँ Projects में बनाएंगे, बिताएंगे, ठीक है, आने वाले टाइम में। There are some important array methods, जैसे कि टू स्ट्रिंग, अगर आप एक एरे को स्ट्रिंग में कन्वर्ट करना चाहते हो टू स्ट्रिंग कर दो। तो अगर मैं इसको कमेंट आउट कर दूं यहाँ पर एरे की लेंथ और इस सबको भी कमेंट आउट कर दूं, और अगर मैं यहाँ पर इस एरे को कहूँ A R R dot to string और मैं कॉन्सोल लॉग करूँ टू स्ट्रिंग और इस तरह से मैं रन करूँ, तो आप लोग देखो इसको कॉन्सोल लॉग करके मुझे ये एरे एज अ स्ट्रिंग मिल गया, कॉमा सेपरेटेड स्ट्रिंग। तो ये एक स्ट्रिंग है, ठीक है। तो अगर मैं एक एरे को स्ट्रिंग में कन्वर्ट करना चाहता हूँ तो कुछ इस प्रकार से कर सकता हूँ। क्यों हम ऐसा करना चाहेंगे ये हम लोग जब Projects बनाएंगे तब आपको पता चलेगा, बट ऐसा कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद जॉइन मेथड होता है। जॉइन क्या करेगा, अगर मान लो मेरे पास एक एरे एलिमेंट है जिसमें मान लो कुछ नंबर्स हैं और मैं इसको ऐसे प्रिंट करना चाहता हूँ one and two and four and five and seven, तो मैं कुछ ऐसे कर सकता हूँ। मैं कह सकता हूँ कॉन्सोल डॉट लॉग और मैं कह सकता हूँ A R R dot join और मैं यहाँ पर जॉइन लिखने के बाद डबल कोट्स के अंदर एंड लिख दूंगा और यहाँ स्पेसेस भी दे दूंगा। तो जो है ये एरे जॉइन हो जाएगा एंड से। इसका मतलब ये हुआ कि जहाँ जहाँ पर कॉमास थे वहाँ वहाँ एंड आ जाएगा और ये एरे के एलिमेंट्स इस प्रकार से आ जाएंगे। जब वेब डेवलपमेंट करोगे फ्रंट एंड यूआई पर कुछ आप लोग डिस्प्ले कराने की कोशिश करोगे, इस तरह से करने की ज़रूरत पड़ेगी। और जब इस तरह की से करने की ज़रूरत आपको पड़ेगी तो आप इसको याद करोगे, और अगर आपको नहीं पता कि जॉइन नाम का कोई मेथड होता है तो दिक्कत होगी आपको, ठीक है। तो यहाँ पर एक और मेथड होता है पॉप। तो मान लो मेरे पास एक एरे है, मैं ये चीज़ ना यहाँ पर करके दिखाऊँ आपको तो थोड़ा ज़्यादा ईजी रहेगा। तो अगर मेरे पास मान लो एक ए है, ए नाम का एरे है और मैं इस एरे को लिखता हूँ one two three four five six और मैं यहाँ पर ए डॉट पॉप कर दूँ, ये एक फंक्शन चला दूँ और इसके बाद मैं ए को देखूँ तो ए का जो लास्ट एलिमेंट था वो निकल गया। तो ए डॉट पॉप एक मेथड है एरे पर जो कि क्या करता है, रिटर्न करता है पॉप्ड एलिमेंट जो कि सिक्स है मेरे केस में, तो सिक्स को ये रिटर्न कर देगा और ओरिजिनल एरे को ऑल्टर कर देता है, उसमें से निकाल लेता है। पॉप का मतलब पॉप आउट कर लो, निकाल लो, क्या कर लो, निकाल लो, ठीक है। तो ये करता है, ये बहुत सिंपल सी चीज़ है। I hope समझ में आ गई होगी आप लोग को, मुझे नहीं लगता कि इसमें कोई बड़ी रॉकेट साइंस है। एक ये चीज़ हो गई। अब मैं आप लोगों को बाकी मेथड और बताता हूँ। एक मेथड होता है पुश, बहुत इंपॉर्टेंट मेथड, सबसे ज़्यादा यूज़ करोगे। अब देखो हमारा जो ए है वो कुछ इस प्रकार से दिखता है। अगर मैं ए डॉट पुश करूँ और इसमें सौ पुश कर दूँ तो ए जो है अब इस प्रकार से दिखेगा, इसमें एंड में सौ लग गया। अगर मैं कहूँ ए डॉट पुश और मैं हैरी करूँ तो क्या मैं ये कर सकता हूँ? आप लोग मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बताओ। इसका आंसर मैंने इसी वीडियो में दिया है, बट आप लोग मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बताओ, मैं सबका कमेंट चाहता हूँ, two way interaction. I hope सबने कमेंट किया। यस, मैं पुश कर सकता हूँ और मैं यहाँ पर जैसे ही लिखूंगा ए तो आप देख सकते हो यहाँ पर जो है मेरे पास ये एरे आ गया। और जो ये रिटर्न करता है ए डॉट पुश, ये लेंथ रिटर्न करता है एरे की, अपडेटेड लेंथ, यानी कि ये कह रहा है कि एरे अब सात लेंथ का है, ठीक है। तो इस प्रकार से आप लोग जो है यहाँ पर एरे में पुश रन कर सकते हो। उसी के साथ साथ आप शिफ्ट मेथड का इस्तेमाल कर सकते हो। ये पहले एलिमेंट को निकाल लेता है और उसको रिटर्न करता है। जैसे कि अगर मैं यहाँ पर कहूँ ए डॉट शिफ्ट तो इसने यहाँ पर वन रिटर्न किया, और अगर मैं यहाँ पर ए को प्रिंट करूँ तो देखो ये निकल गया। तो पुश क्या करेगा, सॉरी पॉप क्या करेगा, लास्ट को निकालेगा, और शिफ्ट क्या है यहाँ से पहले वाले को निकालेगा, ठीक है। फिर एक अनशिफ्ट होता है जो कि बिगिनिंग में ऐड कर देता है। तो अगर मैं यहाँ पर कहूँ ए डॉट अनशिफ्ट और मान लो मैं लिखूँ जैक, ठीक है, और अब मैं ए को देखूँ तो ये देखो ये यहाँ पर जैक ऐड करेगा। तो जो अनशिफ्ट होता है वो पुश का भाई होता है और शिफ्ट जो होता है वो पॉप का भाई होता है, ठीक है। ये सब लोग कमेंट में लिख दो जल्दी से ताकि हम सबको याद रहे हमेशा हमेशा के लिए, इंक्लूडिंग my self, ठीक है। क्योंकि सिंटैक्स भूलना हर डेवलपर की आदत होती है और हर डेवलपर भूलता है सिंटैक्स। तो ये बात आप लिख दो नीचे कमेंट में, क्या लिखोगे लिख दो, ठीक है। आप लिख दो कि जो शिफ्ट होता है हमारा वो पॉप का भाई होता है और अनशिफ्ट जो होता है वो पुश का भाई होता है, ठीक है। तो ये बात आप लोगों को कमेंट में लिखनी है। I hope आप सब लोग लिखोगे, दिल से अच्छा लगेगा लिखोगे तो, ठीक है। अब डिलीट एलिमेंट होता है जो कि एरे एलिमेंट को डिलीट कर देता है। कुछ इस तरह से आप डिलीट ऑपरेटर का इस्तेमाल कर सकते हो। जैसे मान लो मैं लिख दूं यहाँ पर डिलीट और मैं यहाँ पर ए सिक्स लिख दूं कुछ इस तरह से, तो क्या होगा कि लास्ट वाला एलिमेंट डिलीट हो जाएगा। तो आ, मैंने अगर यहाँ पर ए करा तो आप देखो यहाँ पर अभी जो लास्ट वाला एलिमेंट है ये एम्प्टी दिखा रहा है, यानी कि इसको डिलीट कर दिया गया है। लेकिन अगर अभी भी मैं ए डॉट लेंथ करूँ तो आप देखो यहाँ पर सेवन आ रहा है, और अगर मैं ए सिक्स को प्रिंट करने की कोशिश करूं तो अनडिफाइंड आ रहा है, यानी कि एरे में मेमोरी तो एलोकेट की गई है लेकिन वहां पर वैल्यू नहीं है, ठीक है। तो ये चीज़ आप लोगों से इंटरव्यूज में पूछी जा सकती है जो कि आपको पता होनी चाहिए।
अब यहाँ पर आप देखो एक कॉन्कैट मेथड होता है जो कि दो एरेज को ज्वाइन करने में सहायक होता है। अगर मान लो मेरे पास तीन एरेज हैं, आप लोग यहाँ पर स्क्रीन पे देखना, एक ए वन है, एक ए टू है, एक ए थ्री है। इसको आप लोग करके भी देखना यहाँ पर। मैं इसको करके नहीं दिखाऊंगा, मैं चाहता हूँ कि आप भी थोड़ा बहुत करो, क्योंकि आप करोगे तो आपको समझ में आएगा ना, मैं ही कर दूंगा सारा तो कैसे समझ में आएगा। तो आप लिखो A one, A two, A three, ठीक है, कुछ इस प्रकार से। ए वन डॉट कॉन्कैट करके ए टू ए थ्री लिखोगे तो ये तीनों एरेज का जो कॉन्कैटिनेशन है वो रिटर्न होगा। इसका मतलब है ए वन में कॉन्कैटिनेट कर दो ए टू और ए थ्री और जो भी आए उसको रिटर्न कर दो, ठीक है। अब यहाँ पर ये एग्जिस्टिंग एरे को चेंज नहीं करता, ये बात याद रखना आप लोग। ये एक ऐसा मेथड है जो कि एग्जिस्टिंग एरे को चेंज नहीं करता है। ए वन वैसे ही रहेगा, ए टू भी वैसे ही रहेगा और ए थ्री भी वैसे ही रहेगा। तो ये चीज़ आप लोगों को यहाँ पर जो है नोट करनी है, A one, A two, A three वैसे ही रहेगा, ठीक है। अब यहाँ पर एक सॉर्ट मेथड होता है जो कि क्या करता है कि सॉर्ट कर देता है एलिमेंट्स को, तो इसको आप लोग ट्राई करना, ठीक है। तो ये ओरिजिनल एरे को मॉडिफाई करता है। तो सॉर्ट जो होता है एक ऑप्शनल आर्ग्यूमेंट भी लेता है, कंपेयर फंक्शन जो होता है। तो आप लोग अगर कंपेयर फंक्शन देते हो सॉर्ट को तो उस कंपेयर फंक्शन के हिसाब से वो सॉर्टिंग करता है, ठीक है। ये थोड़ा एडवांस यूसेज है, बट स्प्लाइस पे आते हैं। स्प्लाइस क्या करता है? स्प्लाइस आप लोगों को एक पोजीशन से एलिमेंट्स को निकालने में या फिर इंसर्ट करने में मदद करता है। अब देखो मान लो मेरे पास ये नंबर्स है वन टू थ्री फोर फाइव, तो मान लो मैं यहाँ पर लिखता हूँ let numbers is equal to one two three four five, ठीक है। अब मैं यहाँ पर लिखता हूँ नंबर्स डॉट स्प्लाइस, ठीक है, मैंने लिखा स्प्लाइस और मैं यहाँ पर लिख दूँ वन, ये स्टार्ट कहाँ से आप करना चाहते हो, कितने डिलीट करना चाहते हो, टू लिख दूँ अगर मैं, और मैं एंटर मारूँ तो आप देखो यहाँ पर कि जो नंबर्स होगा वो वन फोर और फाइव हो गया। अब यानी कि क्या हुआ कि टू और थ्री जो है, यानी कि इंडेक्स वन में से दो एलिमेंट्स गायब हो गए, ठीक है। अगर मैंने यही नंबर्स इस तरह से बनाकर मैंने numbers dot splice one comma three किया होता तो ये क्या करता, रिटर्न तो करता तीन एलिमेंट्स जो कि इसने नंबर्स में से निकाल लिए हैं, और अगर मैं नंबर्स को प्रिंट करता तो वन और फाइव आता, यानी कि यहाँ से इसने तीन एलिमेंट्स निकाल लिए हैं वन इंडेक्स से, एक दो तीन, ये तीन एलिमेंट्स इसने निकाल लिए हैं। दिख रहा है आपको ये मेरा एरो, ये एरो दिख रहा है मेरा, दिख रहा होगा आई होप. वन इंडेक्स से, यानी कि यहाँ से टू थ्री और फोर, ये तीन एलिमेंट्स निकाल लो। तो स्प्लाइस जो है इस प्रकार से यूज़ होता है। अगर आप लोग यहाँ पर दो नंबर्स दे दोगे ये एलिमेंट्स ऐड हो जाएंगे उसी इंडेक्स पर, तो ये भी करके दिखाता हूँ आप लोगों को। तो अगर मान लो मेरा नंबर्स कुछ इस प्रकार से दिखता है और मैं कहता हूँ नंबर्स और स्प्लाइस वन थ्री और two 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 three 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 को ऐड करो तो ये आइटम्स ऐड हो जाएंगे। तीन आइटम्स रिमूव हो गए, ये आइटम्स ऐड हो जाएंगे। तो कैसा दिखेगा एरे मेरा? देखो टू थ्री और फोर तो रिमूव हो गए, तीन एलिमेंट्स जो कि मैंने रिमूव किए थे। लेकिन अगर मैं अपने ओरिजिनल एरे को देखूँ तो वहाँ पर अब two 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 three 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 add हो चुके हैं। ये in most of the cases आपको याद नहीं रहेगा स्प्लाइस किस तरह से काम करता है, इसलिए मैंने नोट्स में बहुत क्लियरली लिखा हुआ है कि यार कैसे काम करता है। देखो तीर बना बना के, इसलिए कहता हूँ नोट्स के प्रिंट आउट ले लो, वेब डेवलपमेंट भी कर रहे हो ना, काम आ जाएंगे। उठाया अपना स्पाइरल बाइंडिंग वाला नोट्स, हाँ ठीक है ये होता था, रख दिया वापस, ठीक है। अफोर्ड कर सकते हो, कलर प्रिंट आउट निकाल लो यार, फील आ जाएगी, ठीक है। प्रिंटर विंटर है अगर निकाल लो, वरना ब्लैक एंड वाइट भी निकाल सकते हो, कोई ऐसी बड़ी बात नहीं है। कलर निकलवाओगे और मज़ा आ जाएगा, ठीक है। अब स्लाइस फंक्शन क्या होता है?
ये एक पीस को स्लाइस आउट कर लेता है एरे में से। अगर मैं यहाँ पर मेरा नंबर कुछ इस तरह से दिख रहा हूँ, मैं कहूँ नंबर डॉट स्लाइस टू, तो क्या होगा, यहाँ पर थ्री और फोर एक नया एरे जो है वो रिटर्न होगा। यानी कि टू इंडेक्स से शुरू करो जीरो वन टू और एंड तक जाओ तो थ्री और फोर आ गया। वन कॉमा थ्री करूंगा, वन इंडेक्स से शुरू करो जीरो वन और थ्री इंडेक्स तक जाओ नॉट इंक्लूडिंग थ्री, तो जीरो वन टू थ्री इसको इंक्लूड नहीं करना है, वन से स्टार्ट करना है, टू और थ्री आ गया, आप यहाँ पर देख सकते हो, ठीक है। तो ये स्लाइस मेथड है। फिर रिवर्स एलिमेंट होता है जो कि सोर्स एरे को रिवर्स कर देता है, तो इसको भी आप लोग जो है यूज़ कर सकते हो। अब मैंने लूप्स के बारे में आप लोगों को बताया था और लूप्स काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं एरेज के कॉन्टेक्स्ट में। तो अगर मैं ये सारा कोड जो कि मैंने आप लोगों को दिया है इसको मैं कुछ इस तरह से कॉपी करूं, control A control C, just so that you have the code. मुझे इसका थोड़ा क्लीन अप करना पड़ेगा। तो मैंने नंबर्स डॉट स्प्लाइस आप लोगों को बताया, मैंने आप लोगों को यहाँ पर आ, ये सब बताया, let numbers is equal to ये। तो मैं सारा का सारा जो कोड है, वैसे तो आप लोग खुद से टाइप करना यार, नोट्स भी हैं आपके पास, बट जस्ट सो that आप लोगों के लिए ईजी हो जाए, मैं यहाँ पर ये जो स्प्लाइस वगैरह मैंने बताया है इसका कोड जो है यहाँ पर मैं रख दे रहा हूँ, ठीक है। तो ये बार बार मैंने इसको डिक्लेयर किया इसलिए मैं इसको हटा दूंगा और इसको भी कमेंट आउट अभी कर देता हूँ, ठीक है। तो आप लोगों को पता रहेगा कि मैंने ये सब चीज़ें आपको क्यों बताई। अब मैं काम करता हूँ, यहाँ पर एक और बनाता हूँ और लूप्स डॉट जे एस के नाम से बनाता हूँ और इसको इंक्लूड करता हूँ यहाँ पर। तो मैं ये वाली जो है JavaScript डिटैच कर रहा हूँ अपने एच टी एम एल में से, ठीक है। कहीं ये मत सोचना आप कि ये वाला सारा कॉन्टैक्ट का, ये सब जो कॉन्सोल लॉग्स थे और कंटेंट था वो क्यों नहीं डिस्प्ले कर रहा है हमारा कॉन्सोल, वो इसलिए नहीं कर रहा है कॉन्सोल डिस्प्ले क्योंकि मैंने इसको डिटैच कर दिया। अब मैं लूप्स में आऊँगा और यहाँ पर सिंपली मैं एक एरे बनाऊंगा और मैं कहूँगा वन थ्री फाइव सिक्स और एटी एट, ठीक है। और मे बी मैं इसको नाइन्टी थ्री कर दूंगा just so that my array is not sorted. अब अगर मुझे एक क्लासिकल फॉर लूप चलाना है जो कि यहाँ पर आप देख सकते हो आता है, एंटर मारूंगा तो आप देखो index is equal to zero और टैब दबाऊंगा जैसे ये एरे पे आ जाएगा, ए कर दूंगा, एरे का नाम ए है मेरे, फिर टैब दबाऊंगा तो यहाँ पर ये एलिमेंट जो है कॉन्सोल लॉग अगर मैं करूँगा तो one ninety three five six eighty eight आ जाएगा। तो इस एलिमेंट के साथ मैं कुछ भी कर सकता हूँ। तो अगर मैं आप लोगों को अभी दिखाऊँ तो ये देखो ये सारे एलिमेंट्स प्रिंट हो गए, ठीक है। ये लूप्स डॉट जे एस से आ रहा है, ये प्रिंट हो गए। तो ये एक क्लासिकल फॉर लूप होता है एरे पर, ये आपको पता है, ठीक है, क्योंकि हमने यहाँ पर ए डॉट लेंथ तक चलाया, आपको पता है कि जो ए डॉट लेंथ है वो एरे की लेंथ तक जाने वाला है और सिंपल है। लेकिन अब मैं आप लोगों को बताता हूँ फॉर ईच लूप के बारे में, जो कि आप लोग दे सकते हो कुछ इस प्रकार से, और इसके अंदर एक एरो फंक्शन आप डाल सकते हो और इस फंक्शन को आप दे सकते हो वैल्यू, इंडेक्स और एरे। तो आप यहाँ पर लिख सकते हो वैल्यू, वैल्यू, इंडेक्स और एरे, ठीक है। तो अगर आप इन तीनों चीज़ों को कॉन्सोल लॉग करो या इनमें से किसी भी एक चीज़ को कॉन्सोल लॉग करो Value index A A R R, तो ये क्या करेगा, वैल्यू जो कि वन होगी पहले एलिमेंट के लिए, इंडेक्स ज़ीरो होगी पहले एलिमेंट के लिए, और ये पूरा एरे आपको देगा। तो अगर मैं आप लोगों को दिखाऊं ये चीज़, इसका आउटपुट दिखाऊं, तो ये देखो वैल्यू इंडेक्स और एरे आपको देखने को मिल रहा है। तो ये value index array, value index array, value index array, ये देखने को मिल रहा है आपको, ठीक है। I hope कि ये आप लोगों के लिए क्लियर होगा और आपको समझ में आ गया कि यार ये क्या है, क्यों हमने यूज़ किया फॉर ईच लूप। अब आ जाता हूँ मैं यहाँ पर और, अ, मैप फिल्टर एंड रिड्यूस आप लोगों को बताता हूँ, बट उससे भी पहले मैं आप लोगों को फॉर और फॉर ऑफ और फॉर इन लूप के बारे में बताना चाहता हूँ। तो जो फॉर ऑफ लूप होता है, इसको मैं कमेंट आउट कर रहा हूँ। अगर मैं लिखूँ फॉर ऑफ, तो यहाँ पर मैं फॉर इन लूप के बारे में अगर बताऊँ तो वो एक ऑब्जेक्ट के कॉन्टेक्स्ट में यूज़ किया जाता है। और इसमें क्या होता है कि जैसे मान लो मेरे पास एक ऑब्जेक्ट है, ठीक है, मान लो let O B J is equal to, और ये कुछ इस प्रकार से ए है वन, बी है टू, सी है थ्री, बहुत ही बेसिक सा एरे मैंने ले लिया। तो मैं कहूँगा कॉन्स्ट की इन ओ बी जे, जो भी मेरे ऑब्जेक्ट का नाम है, और यहाँ पर एक इफ स्टेटमेंट आपको देखने को मिल रहा है। इसका मतलब ये है कि कभी-कभी क्या होते हैं ना, कुछ बिल्ट इन ऑब्जेक्ट्स होते हैं, उनमें कुछ कुछ प्रॉपर्टीज़ ऐसी होती हैं जो उस ऑब्जेक्ट की अपनी प्रॉपर्टीज़ नहीं होती हैं, बल्कि उसमें एडेड प्रॉपर्टीज़ होती हैं। तो वो मुझे नहीं चाहिए, मुझे सिर्फ वही प्रॉपर्टीज़ चाहिए जो कि रेलेवेंट है, ठीक है। तो अगर आप लोग चाहते हो कि सिर्फ वो प्रॉपर्टीज़ आएँ जो कि इसकी इनहेरिटेड ना हो, तो आप यहाँ पर A one, B two, C three, इन तीनों को ही लेने के लिए ये इस तरह से लिखते हो सिंटैक्स, जो कि ऑटोमेटिकली ये आपके लिए वी एस कोड करके देता है। अब आप अगर यहाँ पर कॉन्सोल डॉट लॉग एलिमेंट करोगे तो आपको ये मिल जाएगा वन टू थ्री। तो आप देखो यहाँ पर ये कह रहा है ऑब्जेक्ट इज नॉट डिफाइंड, कहाँ गया ऑब्जेक्ट? ओके, तो जहाँ जहाँ ऑब्जेक्ट लिखा है वहाँ ओबीजे भी तो करना पड़ेगा, वहाँ ओबीजे भी तो करना पड़ेगा। और आप लोग देखो वन टू थ्री, ठीक है, तो यहाँ पर वन टू थ्री आ गया, तो A one B two C three, और यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि ओ बी जे की जैसे ही मैंने किया मुझे ये एलिमेंट मिल गया, ठीक है। अगर मैं चाहूँ सिर्फ की मिले, मैं मान लो की और एलिमेंट दोनों प्रिंट करना चाहता हूँ तो वो भी हो जाएगा A one B two C three. तो जैसे मन चाहे मैं इसको प्रिंट कर सकता हूँ। अब इसके बाद आता है हमारे पास एक, अ, फॉर ऑफ लूप, जो कि डायरेक्टली एरेज के लिए होता है। तो अगर मैं यहाँ पर फॉर ऑफ लिखूँ और एंटर मारूँ तो ये देखो const iterator of A R R, ठीक है। और अगर मैं यहाँ पर लिख दूँ कॉन्सोल डॉट लॉग आइटरेटर, तो आप लोग देखो कि यहाँ पर मुझे आ, ये कह रहा है A R R is not defined. मेरे एरे का क्या नाम है, ए है मेरे एरे का नाम, ओके, उप्स, मेरे एरे का नाम ए है। तो यहाँ पर आप देखो ये सारे एलिमेंट्स मुझे मिल गए, ठीक है। आप इसको फॉर कॉन्स्ट वैल्यू भी कह सकते हो, आपकी मर्जी है, जो भी कहो, एलिमेंट भी कह सकते हो, जो भी कहोगे वैसे आपको मिल जाएगा ये लूप के अंदर। तो ये तो बहुत सिंपल सी चीज़ है यार, ठीक है, समझ में आ जाएगी आपको, कोई इतनी बड़ी रॉकेट साइंस वाली चीज़ ये है नहीं, ठीक है। तो I hope कि ये क्लियर हो रहा है आप सभी लोगों को, ठीक है। चलो यार आगे बढ़ते हैं और मैप फिल्टर और रिड्यूस को देखते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट। अब देखो क्या होता है, कभी-कभी हमें एक नया एरे बनाना होता है और वो हम बना सकते हैं मैप की सहायता से। तो मैं कहता हूँ ओरिजिनल एरे को यूज़ करके एक नया एरे बनाओ और कम से कम लाइन ऑफ कोड लिखकर ऐसा काम करो।
तो आप लोग कहोगे यार मैं फॉर लूप लगा लूँगा और एक नया एरे बनाऊंगा, उसमें ऐड करता जाऊंगा चीज़ों को। हाँ वो चीज़ चल जाएगी, बट आपके पास उसके लिए एक वन लाइनर है। Let me explain it better. तो मैं map filter reduce dot J S बनाऊंगा, M F R dot J S, और M F R dot J S को मैं इंक्लूड करूंगा। और आप देखो यहाँ पर मेरा एक एरे है, तो मैं कहूँगा let A R R is equal to one three five seven eleven, और यहाँ पर मैं थर्टीन कर दूंगा। और मान लो मैं चाहता हूँ एक नया एरे बनाना जो कि इसके स्क्वायर्ड वैल्यूज़ को कंटेन करे, तो मैं क्लासिकल फॉर लूप यूज़ करूंगा। मैं कहूँगा यार एक न्यू एरे बना लो, let new A R R is equal to एक खाली एरे, और क्या करो कि उसके अंदर पुश कर दो new A R R dot push और एलिमेंट स्टार स्टार टू, यानी एलिमेंट स्क्वायर पुश कर दो उसके अंदर, और फाइनली इसको कॉन्सोल लॉक कर दो element sorry new A R R को। बस हो गया। और ये कह रहा है एरे is not defined, कहाँ कहाँ गया, ओके ए आर आर करना होगा यहाँ पर। ऑल्ट दबाकर मैंने मल्टी कर्सर फंक्शनैलिटी का यूज़ किया वी एस कोड में, और अब आप देखो इसमें स्क्वायर्ड वैल्यूज आ गई। पाँच का स्क्वायर पच्चीस, सात का स्क्वायर फोर्टी नाइन और इलेवन का वन टू वन होता है। ये आपको याद अगर नहीं है तो नीचे कमेंट सेक्शन में आप लिख दो कि भाई मैं कॉन्फेस करता हूँ कि मुझे नहीं पता eleven square one two one होता है। लिख देना, मुझे दिखने चाहिए कमेंट्स कि भाई मैं कॉन्फेस करता हूँ कि मुझे eleven square one two one नहीं पता था, ठीक है, लिख देना, ठीक है, अगर नहीं पता था तो ठीक है, लिख देना यार प्लीज़, मज़ा आएगा लिखोगे तो कमेंट्स देख के। अब यहाँ पर देखो कि आ, हमने इसके स्क्वायर्स को प्रिंट कर दिया। क्या हमें इतनी मेहनत करने की ज़रूरत थी? क्या ये करने का कोई आसान तरीका था? यस था। तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, let new A R R करूँगा और यहाँ पर कहूँगा ए आर आर को मैप करो, उसके एलिमेंट को लो, ठीक है। By the way arrow function में अगर हमें सिर्फ एक आर्ग्यूमेंट देना होता है तो हमें वो ब्रैकेट लगाने की ज़रूरत भी नहीं पड़ती है। ये एरो फंक्शन वाले वीडियो में मैंने आपको शायद नहीं बताया था, but you should know that arrow function जो है, ये लिखने की बजाय आप ये जो पहली वाली करली ब्रेसेस है इसको हटा भी सकते हो आप, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने एलिमेंट लिया और मैं लिखूंगा return E star star two, ठीक है। एंड ये चीज़ बिल्कुल वही काम करेगा। आप देखो आउटपुट हमारा नहीं बदला, ठीक है। तो ये कर सकते थे हम। तो ये होता है हमारा map. In most of the cases हमें मैप में सिर्फ वैल्यू की ज़रूरत पड़ती है, लेकिन अगर आपको इंडेक्स और एरे भी चाहिए तो वो भी आप ले सकते हो अंदर। तो यहाँ पर आपको अंदर मिलेगा इंडेक्स और एरे। कभी-कभी हमें यहाँ पर यूज़ करने की ज़रूरत पड़ सकती है इंडेक्स को और एरे को, बहुत कम केसेस में कर सकते हो आप, ठीक है। मैप आपको इंडेक्स, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ इंडेक्स और एरे, तो एलिमेंट, इंडेक्स और एरे, इसको आप एरे भी कह सकते हो, ए भी कह सकते हो, ए आर आर तो हमारा ओरिजिनल है ही, कुछ भी कह सकते हो, ठीक है। तो ये आपको मिलता है। तो I hope ये समझ में आ गया आप लोगों को मैप किस तरह से काम करता है और किस प्रॉब्लम को सॉल्व करता है। फिल्टर बहुत ही इंटरेस्टिंग फंक्शन है, जब हम यूआई बनाएंगे तब पता चलेगा आपको इसका महत्व। बहुत यूज़ होता है यार React वगैरह लिख रहे हो तो। तो क्या है कि मान लो मैं चाहता हूँ कि न्यू ए आर आर में से मुझे सिर्फ वो एलिमेंट्स चाहिए जो कि पाँच से बड़े हैं। तो मैं क्या करूँगा कि इसको सबसे पहले एक प्रेडिकेट दूंगा जो कि एक फंक्शन होगा, ठीक है। तो मैं कहूँगा कि ग्रेटर देन सेवन, ये एक फंक्शन है। तो यहाँ पर मैं फंक्शन डायरेक्टली भी डाल सकता हूँ, लेकिन मैं थोड़ा सा चीज़ों को कॉम्प्लिकेट नहीं करना चाहता आप लोगों के लिए। तो मैं कहूँगा कि यार ग्रेटर देन सेवन एक फंक्शन है जो कि रिटर्न करेगा ट्रू अगर जो एलिमेंट है, मैं ज़रा इसका सिंटेक्स सही से लिख दूँ, जो रिटर्न करेगा ट्रू अगर हमारा, मैं यहाँ पर ना एक टर्नरी ऑपरेटर डालूंगा, या मैं आपको कंफ्यूज नहीं करता हूँ, मैं कहूँगा if is greater than seven तब क्या करो, रिटर्न ट्रू कर दो, वरना क्या कर दो, रिटर्न फॉल्स कर दो। नोट that मुझे एल्स लगाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि एक बार फंक्शन रिटर्न हो गया तो नीचे का एग्जीक्यूट नहीं होता है, और अगर इसके अंदर गया ही नहीं है तो डायरेक्टली ये रिटर्न हो ही जाएगा, ठीक है, सिंपल सी बात है। तो यहाँ पर मैंने रिटर्न ट्रू लिखा या रिटर्न फॉल्स लिखा। अब मैंने कहा new A R R dot filter और ग्रेटर देन सेवन, तो ये क्या करेगा, एक नया एरे रिटर्न करेगा। तो मुझे यहाँ पर कॉन्सोल डॉट लॉग करना पड़ेगा कुछ इस प्रकार से, और आप लोग देखो कि जब मैं कॉन्सोल डॉट लॉग करूँगा कुछ इस प्रकार से तो इसमें सिर्फ वो एलिमेंट्स आएंगे, एक minute, new A R R में से वो एलिमेंट्स आएंगे। इनफैक्ट मैं ये ना ए आर आर में से रन करता हूँ, तो ए आर आर में से सिर्फ वो एलिमेंट्स आएंगे जो कि सात से बड़े हैं। तो यहाँ पर आप देखो वो एलिमेंट्स आए जो कि सात से बड़े हैं। तो इस फंक्शन को कॉम्प्लेक्स भी बनाया जा सकता था, और इस फंक्शन को ना in most of the cases हम डायरेक्टली यहाँ पे लिख देते हैं, इसका अलग से वेरिएबल नहीं बनाते हैं, इसको डायरेक्टली यहाँ पर घुसा देते हैं ए आर आर डॉट फिल्टर और सीधे यहाँ फंक्शन, ठीक है। बट आपको समझ में आ जाए इसलिए मैंने एक वेरिएबल बनाया और फिर उसको यहाँ यूज़ किया ताकि क्लियर दिखे। तो अगर मैं ये ऐसा नहीं करके ऐसा भी कर दूँ ना तो भी चलेगा, लेकिन ये दिखने में थोड़ा इतना अच्छा नहीं दिख रहा है, तो कंट्रोल जेड कर दूंगा मैं। बात वही है, एक कांस्टेंट बना लो जो कि एक फंक्शन है, फिर उसके बाद उसको फिल्टर में डाल दो या फिर डायरेक्टली फिल्टर फंक्शन में यूज़ कर लो, बात बराबर है, ठीक है। I hope कि क्लियर हो रहा है सब लोगों को। और मुझे तो यार बहुत मज़ा आ रहा है यार इसमें, क्योंकि यार मैं एक्साइटेड हूँ Projects बनाने के लिए, मज़ा आने वाला है बहुत ज़्यादा, ठीक है। तो यार रिड्यूस मेथड को आप लोग देखो कि किस तरह से काम करता है। रिड्यूस मेथड क्या करता है कि जैसे मान लो मेरे पास एक एरे है वन एट सेवन इलेवन, अब अगर मैंने इसको एक फंक्शन दे दिया तो ये पहले उसको इन दो एलिमेंट्स पर लगाएगा, जो रिजल्ट आएगा उसके साथ इस पर लगाएगा, जो रिजल्ट आएगा उसके साथ इस पर लगाएगा। फॉर एग्जाम्पल एक ऐड नाम का मान लो एक फंक्शन है जो कि मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। मान लो मेरे पास एक एरे टू नाम से एरे है जिसमें बहुत ही सिंपल से नंबर्स है one two three four five six, और मैं कहता हूँ कि यार एक रिड्यूस फंक्शन है, आर ई डी के नाम से इसको बनाता हूँ, और ये रिड्यूस फंक्शन कुछ नहीं करता है, रिटर्न करता है A multiply by B, and obviously A और बी ये लेता है, तो कुछ नहीं कर रहा है, ये दो नंबर्स को मल्टीप्लाई कर रहा है, that's it, ठीक है। मैं क्या करूंगा, मैं कहूंगा कॉन्सोल डॉट लॉग करो एक ऐसे एरे को जो कि मुझे मिलता है जब हम रेड फ़ंक्शन को अप्लाई करते हैं इसके सारे एलिमेंट्स पर। तो क्या होगा कि ये मुझे एरे रिटर्न नहीं करेगा, सॉरी ये एक नंबर रिटर्न करेगा, जो भी रिड्यूस होकर वैल्यू आएगी। तो वन टू पे लगाएगा ये, ए इंटू बी क्या आएगा टू, टू इंटू थ्री करेगा सिक्स आएगा, तो यहाँ तक का सिक्स हो गया, six into four twenty four, यहाँ तक का ट्वेंटी फोर हो गया। फिर ये मल्टीप्लाई बाय फाइव करेगा, जो भी आएगा ये मल्टीप्लाई बाय सिक्स करेगा, ठीक है। तो आप देखो वो वैल्यू जो फाइनल होगी वो आपको मिल जाएगी, जो कि सात सौ बीस होती है। अगर इसको मैं ए प्लस भी कर दूँ तो ये यहाँ से ऐड करता हुआ चलेगा और यहाँ तक ऐड कर देगा। तो बहुत ही सिंपल सी चीज़ है, इक्कीस आ रहा है, आप देख लो, आ, एक और दो होता है तीन, तीन तीन छः, छः चार दस, दस पाँच पंद्रह, पंद्रह छः इक्कीस, ठीक है। क्लियर है यार, एकदम क्लियर है। तो रिड्यूस को हम इस, इस तरह से यूज़ कर सकते हैं जब हम कोई भी एक फंक्शन को रन करना चाहते हैं और हम चाहते हैं कि वो जो फंक्शन हो वो इन वैल्यूज़ पे रन होता जाए, तो आप रिड्यूस को जो है रन कर सकते हो, ठीक है। तो रिड्यूस कुछ इस प्रकार से जो है आपको फैसिलिटी प्रदान करता है। यूज़ होता है क्या, ये यूज़ होता है? मैं कहूँगा मैप और फिल्टर से ज़्यादा यूज़ नहीं होता है। मैंने इनफैक्ट अपने जितने भी प्रोजेक्ट्स बनाए मैप और फिल्टर को सबसे ज़्यादा यूज़ किया, रिड्यूस को इतना तब भी यूज़ नहीं किया है, ठीक है। और उसका एक रीज़न ये भी होता है कि यार लोग रिड्यूस करने से अच्छा इसको मैनुअली करना पसंद करते हैं। I don't know why, but जितने भी कोड बेसेस मैंने देखे हैं, कभी भी फैक्टोरियल निकालना है तो लोग फंक्शन बनाकर उसको ऐसे कर लेते हैं, रिड्यूस का प्रयोग नहीं करते हैं। बट मे बी वो समझ नहीं पाते हैं रिड्यूस को, इसलिए नहीं करते हो। बट मैं तो कहूँगा कि यार आप रिड्यूस का प्रयोग करो, यार जो चीज़ है उसका प्रयोग करो, कम से कम कोड लिख के ज़्यादा से ज़्यादा काम करो। अब एक एरे डॉट फ्रॉम नाम का मेथड होता है और ये हम देखेंगे जब हम एच टी एम एल में अप्लाई करेंगे। तो आपको बस बता रहा हूँ एरे डॉट फ्रॉम से क्या होगा, एक एरे अगर आप बनाना चाहते हो एक दूसरे ऑब्जेक्ट का जो कि एरे बन सकता है, जैसे कि एक एच टी एम एल कलेक्शन का अगर आप लोग एरे बनाना चाहते हो तो एरे डॉट फ्रॉम करके आप बना सकते हो। एक स्ट्रिंग का आप एरे बनाना चाहते हो, एरे डॉट फ्रॉम हैरी करोगे, ये एक एरे बन जाएगा। तो ये मैं आपको करके दिखा देता हूँ। मान लो मैंने यहाँ पर लिखा एरे डॉट फ्रॉम और एक स्ट्रिंग डाल दी, ठीक है, तो एंटर मारूंगा तो देखो ये इस तरह का एरे बन जाएगा। तो किसी भी ऑब्जेक्ट को एरे में कन्वर्ट करना चाहते हो तो आप एरे डॉट फ्रॉम का इस्तेमाल कर सकते हो और आपका एरे बन जाएगा। तो आप लोगों को आशा करता हूँ समझ में आई चीज़ें, क्लियर हुई, और आप लोग जो है अपने आप को मजबूत बनाते जा रहे हो JavaScript में। कमेंट सेक्शन में JavaScript ओ पी आर ज़रूर लिख देना, दिल से खुशी होती है जब आप लोग कमेंट लिखते हो। जितने भी थोड़े बहुत लोग इस वीडियो को देख रहे हैं, मुझे समझ में आता है कि हाँ यार कोई देख रहा है, मैं वीडियोस बना रहा हूँ तो कोई देख रहा है, कोई सीख पा रहा है इनसे। तो आप प्लीज़ लिखना ज़रूर कमेंट यार, मेरा दिन बन जाता है। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही गाइस, Playlist को एक्सेस ज़रूर कर लेना। Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.